तो Radha ashtami की पूजा के लिए सबसे पहले तो आप राधा रानी को अच्छे से स्नान कराएं, उन्हें नए वस्त्र पहनाएं। आप राधा रानी को कोई से भी कलर के वस्त्र पहना सकते हैं। वैसे तो राधा रानी का जो फेवरेट कलर है वो नीला रंग है, तो आप उन्हें नीले रंग की पोशाक पहना सकते हैं या फिर उन्हें नीले रंग के फूल चढ़ा सकते हैं। इसके बाद हम भगवान का सबसे पहले तिलक करेंगे। तो सबको मैंने बैठा लिया है और सुंदर सुंदर फूलों से दरबार सजा दिया है। इसके बाद माता को चंदन का, रोली का चावल चढ़ाकर तिलक करेंगे। और Radha ashtami की जो पूजा है वो विशेष रूप से दोपहर बारह बजे करी जाती है। तो पूजा आप कर लें, माता को भोग आप दोपहर के बारह बजे ज़रूर लगाएं। तो ये देखिए माता को मैंने नीले फूल भी चढ़ाए हैं। और दोपहर बारह बजे राधा रानी का प्रिय भोग जो है अरबी, उन्हें अर्पित करी जाती है। तो अरबी लेंगे, आठ पूड़ी आपको लेनी है। आठ पूड़ी लेकर उसके साथ साथ जो आप लेना चाहें, मीठा दही जो आप लेना चाहें उसके अलावा, पर अरबी पूड़ी आपको ज़रूर से लेनी है। और कुछ मीठा आप ले सकते हैं। इनका भोग अब हम दोपहर बारह बजे राधा रानी की आरती करके उन्हें अर्पित करेंगे। तो बाकी जो भोग है वो तो आप प्रसाद के रूप में खा लीजिए और थोड़ा सा दो पूड़ी पर सारा सामान रखकर आप निकाल कर मंदिर में दे दीजिए या गाय को दे दीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching. Please like, share, subscribe. Thank you.